आजमगढ़ लोकसभा के उपचुनाव में बसपा दलित मुस्लिम समीकरण बनाने की फ्राक में है। पार्टी ने गुड्डू जमाली को मैदान में उतारा है। अगर यह प्रयोग सफल रहा तो 2024 के चुनाव में इस फार्मूले को जरूर लागू कर सकती है Mayawati. आपको बता दें कि बसपा ने रामपुर सीट छोड़कर भले ही आजम खान के प्रति सहानुभूति दिखाई हो, लेकिन आजमगढ़ में अखिलेश यादव की मुश्किलें बढ़ा दी है। बसपा ने आजमगढ़ संसदीय सीट पर शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को मैदान में उतारकर मुस्लिम दलित गठजोड़ का बड़ा दाव खेला है। बीजेपी ने dinesh lal yadav उर्फ nirahua को उतारा है। अखिलेश ने पूर्व बदायूं सांसद और चचेरे भाई धर्मेंद्र को मैदान में उतारा है। बसपा के एक नेता ने बताया कि बसपा रामपुर चुनाव नहीं लड़ रही है, उसका फोकस आजमगढ़ सीट पर है। Mayawati की पूरी कोशिश है कि इस बार दलित और मुस्लिम के गठजोड़ को मजबूत कर आगे आने वाले चुनाव की रूपरेखा तय होगी। बसपा नेता का दावा है कि पूरी ताकत आजमगढ़ में झोंकी गई है और मंडलीय में प्रभारी नेताओं की ड्यूटी लगाई गई है। इसके साथ ही प्रदेश कार्यालय से लगातार निगरानी हो रही है। इसके अलावा जिन जातियों के नेताओं का प्रभाव ज्यादा है उन्हें भी तैनात कर दिया गया है। उन्होंने यह भी कहा कि अगर पार्टी का प्रयोग सफल हुआ तो 2024 में इसी फार्मूले को लागू किया जाएगा। इसी कारण पार्टी मुखिया Mayawati बार बार मुस्लिमों को अपने पाले में लाने के लिए बयान भी दे रही है। वर्ष 2019 में सपा बसपा का गठबंधन था, जिसमें अखिलेश यादव को 6.21 लाख और बीजेपी के dinesh lal yadav को 3.61 लाख, सुभाषपा को 10,000 से अधिक वोट मिले थे। वरिष्ठ राजनीतिक विश्लेषक प्रसून पांडे के अनुसार आजमगढ़ में अभी लड़ाई त्रिकोणीय दिख रही है। उनका मानना है कि जैसे जैसे चुनाव चढ़ेगा स्थितियां भी बदलेगी। इस बार बसपा ने शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को मैदान में उतारकर मुस्लिम दलित गठजोड़ पर दाव खेला है। यहाँ पर मुस्लिमों के अलावा बड़ी संख्या में दलित वोट भी हैं। अब देखना यह होगा कि बीएसपी कितनी वोटों से जीतेगी। Bureau report, bahujan halchal.
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal न्यूज।